प्रॉपर्टी जमीन संबंधित सवाल जवाब में जो है अगर आपका भी ऐसा कुछ सवाल है आप चाहें तो कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम कोशिश करेंगे वीडियो के माध्यम से जवाब देने का प्रयास करेंगे। अगर आप फेसबुक यूज़ करते हैं तो हमारे पेज को जो है ज़रूर लाइक कर दें, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और अगर आप सर्च करेंगे computer key99 तो ये पेज मिलेगा और वहाँ पे जाके आप लाइक कर दें उसको। अभी देखें ये पूछ रहे हैं, इनका सवाल है कि आ, मैं दो भाई हूँ और मेरे पापा दो भाई थे, जिसमें एक भाई सूरदास था। उनके पापा जो थे वो भी दो भाई थे, जिसमें एक भाई सूरदास था, उनका कोई सन नहीं था। तो मेरे पापा ने आधा जमीन मेरे छोटे भाई के नाम से दान पत्र करवा दिया। किसी कारण वह जो है वह वह और जो है और उनके दोनों के गुजर जाने के बाद, है ना, भाई ने हमें जो है हिस्सा से इनकार कर दिया। तो हम सूरदास की वाइफ से रजिस्ट्री करवा सूरदास की वाइफ से रजिस्ट्री करवा लिया, ठीक है। अभी उसमें हमारा कब्जा है, पर भाई देने से इनकार कर रहा है, तो हम क्या करें? प्लीज़ वीडियो के माध्यम से बताइए। देखिए एक चीज़ हम आपको बता देते हैं कि यहाँ पे जो है सबसे पहले अगर उनको दान करवा दिए गए, छोटे भाई के नाम से अगर दान करवा दिया गया है किसी कारणवश, और आपने जो है अगर वाइफ से रजिस्ट्री करवा लिया, तो फिलहाल वो हक जिनके नाम से रजिस्ट्री होगा ना उन्हीं का होगा। इस बात को आप समझ लीजिए, जिनके नाम से ज़मीन का रजिस्ट्री हो गया उन्हीं का हक होगा। अब किसी के कहने और ना कहने से कोई ये नहीं है। अगर आपको इसमें कोई तरह का दिक्कत है तो आप डायरेक्ट जो इसलिए डीसीएलआर कोर्ट में चले जाइए। अगर कोई तरह का किसी को समस्या है इस तरह को समझने के लिए तो वहाँ ये चीज़ स्पष्ट हो जाएगा, नोटिस जाएगा, आप जवाब देंगे कि आप क्यों ऐसा बोलते हैं, ठीक है। हाँ, अगर विवाद बड़ा है तो फिर एसडीओ के पास भी जा सकते हैं, लेकिन अगर अगर वैसा वैसा कुछ मारपीट वाला विवाद नहीं है, बस इतना स्टेटमेंट वाला विवाद है, तो इस सबको क्लियर करने के लिए जो है आप डीसीआर कोर्ट जा सकते हैं, वहाँ से भी जो है आप डिग्री ले सकते हैं। अगला सवाल है, ये पूछ रहे हैं कि सर मेरे दादाजी के नाम से ज़मीन है, लेकिन साठ सत्तर साल से रसीद नहीं कटा है, वो ज़मीन कोई और कर रहा है, क्या वो ज़मीन मुझे मिलेगा या नहीं? देखिए मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा, लेकिन आप जिससे जो पहले रसीद कट रहा था उस रसीद को देखिए, जो पुराना होगा, पुराना से नया सर्वे किसी और के नाम तो नहीं हो गया, इसका पता लगाइए। सर्वे का नया सर्वे नया जो है एक तरह से खतियान में आपको वो देखना पड़ेगा किसके नाम से हो गया, जो अब आपका प्लॉट है, और वो प्लॉट नंबर देखेंगे तो आप वहाँ पे जो है आप I R C Bihar dot N I C dot in करके है, तो उस पर जाके जाकर आप खतियान ऑनलाइन बिहार का देख सकते हैं। अगर आप बिहार से बिलोंग करते हैं, जहाँ से बिलोंग करते हैं, सारा जगह का खतियान जो है वो ऑनलाइन अवेलेबल है।
अगर वो देखने के बाद वहाँ पे देखें जिनके नाम से हो गया है तो आप पुराना रिकॉर्ड और जो भी नया रिकॉर्ड है दोनों आपको लेके सिविल कोर्ट जाएं, ठीक है। वहाँ से उस ज़मीन पे टाइटल सूट फाइल होगा और उसके बाद आपको ज़मीन ये मिलेगा। तो थोड़ा प्रक्रिया होगा, इसलिए कि कोर्ट निर्णय वेरीफाई करने के बाद देगी, इसलिए कि मामला साठ सत्तर साल पुराना है। अगला सवाल ये पूछ रहे हैं कि ये यहाँ पे तो ये सर धरती नंबर पर अवैध कब्जा कैसे रोकें, आ, है ना। लेख पार पुलिस और लेखा पार पुलिस और कानून को जो है मिला हुआ है, लोग दबंग जो है देखिए कितना भी दबंग हो, अगर आपको लगता है कि बहुत दबंग है और अधिकारी को भी मिला सकता है, तब कोर्ट जो है ज़्यादा कारगर होगा उसके लिए कि आप इस मामले को जो है सिविल कोर्ट में लेकर जाएं, ठीक है। सिविल कोर्ट में ले जाएंगे, यहाँ पे जितना भी दबंग होता है किसी दबंग का कुछ नहीं चलता, यहाँ पे अलग नियम कानून है और उसी अनुसार काम होता है, ठीक है। तो इसलिए अगर आपको यहाँ पे है, लेकिन आप अगर ऐसा समस्या है तो आप एसडीओ के पास भी जा सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, आवेदन कर सकते हैं। लेकिन आपको लगता है कि बहुत दबंग है, बहुत पावरफुल, बहुत पहुँच वाले लोग हैं, तो आप डायरेक्ट सिविल कोर्ट चले जाएं, वो ज़्यादा वहाँ पे बेहतर आपको रहेगा। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल ये पूछ रहे हैं, मैंने नाना ने मेरी आ, माता के नाम को ज़मीन छोड़ दिया है। पिछले बार जब मामा आए तो उन्होंने खाता नंबर और खेसरा नंबर मुझे दिया। मैंने बिहार जो है बिहार ज़मीन के वेबसाइट पे जाके देखा तो खाता धारक मैं अभी तक मेरे नाना के नाम है है जो कि मर चुके हैं। अब वह ज़मीन को मैं अपने नाम पर कैसे करूं? नहीं नहीं, अगर वो ऐसे जो भी खाता और जो है एक तरह से खेसरा आपको दे दिए हैं, ठीक है, छोड़ दिए और खाता खेसरा आपको दिए हैं, तो उस वो जो है एक तरह से मामा जो आप उस बात के लिए सपोर्ट आपको अगर करेंगे तब कोई तरह का दिक्कत नहीं है। आप जो क्या करें, आप अपना एक पेपर उस ज़मीन का सारा रिकॉर्ड बनवा लें और वन थाउजेंड के स्टाम्प पे और एक तरह से वो और सारा वन थाउजेंड के स्टाम्प पे बनवा लेने के बाद वो जो भी खाता खेसरा आपका है वो सारा मेंशन करेंगे। और मामा जो अगर आपके हैं अगर वो तो उनसे एनओसी आपको लेना पड़ेगा, नॉन ऑब्जेक्शन ये होता है, तो आपको कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, सीधा बात है। उनका और जो हिस्सेदार है उनको कोई उस चीज़ से ऑब्जेक्शन नहीं है, वो सपोर्ट कर देंगे तो आपको जो है उसको ऑनलाइन करेंगे। ऑनलाइन करने के बाद जो है वो एक सीओ के पास जाएगा, शुद्धि पत्र लेने के बाद आपको वहाँ कर्मचारी के द्वारा रसीद कर जाएगा। तो बस इतना ही प्रक्रिया है। पहले ये पेपर, अच्छा ये पेपर आपको बनवाने में दिक्कत है, समझ में नहीं आएगा तो हो सकता है तो आप इसके लिए प्राइवेट अमीन रख सकते हैं, उन लोगों का काम ही यही है। अभी यहाँ ज़मीन नापना नहीं है, उनका एक डॉक्यूमेंट का कार्य है। आप उनको बताएंगे कि हमको जो है ज़मीन अपना जो है स्टाम्प पे सारा एक मेंशन कराना है और सारा रकबा, खाता, खेसरा, चौहद्दी मेंशन करवाना है, तो वो कर देंगे और उसको सारा प्रक्रिया भी वो आपको कर देंगे। तो ये स्टाम्प भी अगर अवेलेबल है तो वो भी लोग करा देते हैं। तो जो भी आप जहाँ से अपने से ले सकते हैं वो आप पर डिपेंड करता है, है ना।
अगला सवाल देखते हैं, ये पूछ रहे हैं कि मेरे भाई बाप दादाजी ज़मीन में से कुछ नहीं दे रहा है, ठीक है। ये पूछ रहे हैं कि जो मेरे भाई है बाप दादा की ज़मीन में से कुछ नहीं दे रहा है, बंटवारा जो है कर रहे हैं, है ना। देखिए बिल्कुल बंटवारा कर रहे हैं तो जो भी अगर कुछ नहीं दे रहा है तो ऐसा नहीं बाप दादा की ज़मीन है तो उनका देना तो हक ही है। आप डीसीएलआर के पास जो इस कोर्ट के लिए हमें फाइल कर सकते हैं आपकी आपका ज़मीन का आपका हिस्सा नहीं मिल रहा। दूसरा होता है पार्टीशन सूट होता है कोर्ट से, ये भी बहुत कारगर है और थोड़ा सा टाइम समय लगता है। ये पूरा ज़मीन में जितना भी ज़मीन है आप उसके अगर हिस्सेदार हैं तो वो हिस्सा देने की बात होती है, ज़्यादा कॉस्ट भी नहीं, खर्च भी ज़्यादा यहाँ पे नहीं लगता पार्टीशन सूट में। अगला ये पूछ रहे हैं सर मेरा जो है वो यहाँ पे पर्चाधारी वाला ज़मीन है और उस पर जो है दूसरा आदमी कब्जा किया है, हम ज़मीन का रसीद भी कटवाए हैं। देखिए अगर आपका पर्चाधारी है और जिनके नाम से पर्चा है वो अगर जीवित है, ठीक है, अगर वो जीवित है तो यहाँ पे कोई तरह का दिक्कत नहीं होगा। पर्चाधारी ज़मीन भी है, अगर मान लो जिनके नाम से पर्चा जीवित है तो कोई तरह का दिक्कत नहीं। कब्जा अगर किया हुआ है तो इसको जो है एक तरह से इसके लिए आपको सबसे पहले सीओ साहब को आवेदन करना चाहिए अगर कोई कब्जा किया हुआ, और आप चाहें तो मतलब एक जो है थाना प्रभारी को भी सूचित कर सकते हैं। अगर आप पर्चाधारी हैं और जो अगर कोई दूसरा कब्जा किया है और उनके द्वारा नहीं काम किया तो आप फिर इसके लिए एसडीओ कोर्ट में भी जो है आवेदन कर सकते हैं। तो ये तीनों प्रक्रिया करने के बाद भी आगे प्रक्रिया है, लेकिन पहले आपको जो यहाँ पे स्टार्टिंग फेज होता है ना, जैसे बहुत लोग क्या होता है स्टार्टिंग फेज तो आप बोलें ग्राम पंचायत ही होता है, सरपंच के पास आप जा सकते हैं, तो ठीक है, अगर वहाँ से आपका फैसला नहीं होता है तो आप उससे जो उच्च अधिकारी हैं उनके पास जा सकते हैं। अगला सवाल ये पूछ रहे हैं, नमस्कार सर, मेरे दादाजी जो है का ज़मीन का पुराना खतियान है उन्नीस सौ इकहत्तर का मेरे पास, और मैंने ऑनलाइन भी चेक कर लिया हूँ ना, खतियान को मेरे दादाजी और परदादा का नाम है, खतियान पर जो है ना उनका दादाजी और परदादा का नाम है, लेकिन मुझे ऑनलाइन डीड चाहिए और जो है डीड से पता होगा कि वो ज़मीन मेरे दादा का है और वो भी कैसे करें हम प्लीज़ देखिए। देखिए अगर आपका जो आपका जो भी खतियान है, ठीक है, ऑनलाइन चेक आपने कर लिया, खतियान को जो है मेरे आपके दादा परदादा का नाम है वहाँ पे, लेकिन जो है आपको वो चाहिए तो सबसे पहले तो ऑनलाइन और वो खतियान जो है आप जिला अभिलेखागार से निकाल लीजिए। अब उनके जिनके नाम से ज़मीन है उनके नाम से जो भी है फिलहाल आप लगान जमा कर सकते हैं अगर उसका रसीद नहीं कटा है तो। दूसरा, अगर आपको अपने नाम पे कराना है तो उसके जितने भी वंशज होंगे और जिस अगर वो दादा के नाम पे होंगे, परदादा के नाम पे, जितने वंशज होंगे वो सारे वंशज को आपस में बंटवारा भी करना पड़ेगा। उसके बाद जो है उस ज़मीन को ऑनलाइन करना होगा। तो ये पूरा प्रक्रिया होता है अगर आप अपने नाम पे करवाना चाहते हैं तो, ठीक है।
और अगर आप खतियान को निकालना चाहते हैं, वो सारा इन्फॉर्मेशन निकालना चाहते हैं तो आप जिला अभिलेखागार में जाके आवेदन कर सकते हैं इसके लिए। पूछ रहे सर मेरा ज़मीन पाँच कट्ठा है और जो है नक्शा पे उस, उसे कम कर दिया गया है और हम उसमें 45 साल से खेती कर रहे हैं। देखिए 45 साल से ये खेती कर रहे हैं। अब अब कोई आदमी बोल रहा है कि उसमें मेरी ज़मीन वो निकलती है तो अब मैं क्या करूं? देखिए आपका जो ज़मीन जमीन एक तरह से खतियान पे होगा ना वही सही होगा, है ना, खतियान पे। दूसरा चीज़ आप पुराना खतियान भी देख सकते हैं, पुराना अगर पुराना का रकबा और नया का रकबा दोनों आपका सेम है, इसका मतलब नक्शा कम हो गया। अगर पुराना का कम होगा और नया वाला में ज़्यादा नक्शा बन गया, अधिक ज़मीन बन गया होगा खतियान पे, तो फिर आपका कोई फ़ायदा नहीं है। आगे कुछ भी प्रक्रिया करेंगे, अगर कोई कानूनी प्रक्रिया से आगे बढ़ता है तो फिर आप ही का वो जो है ज़मीन वो कम होगा, वहाँ पे जिस वो जैसा है आपका वैसा ही रहेगा। तो इसलिए आपका पुराना वाला जो ज़मीन है वो आपको ज़रूर देखना चाहिए कि जो आप देख रहे हैं पूरा खाता खेसरा वो पुराना में कितना था, ठीक है। तब आप जो है एक तरह से अगर आप जो अगर नक्शा में कम है तो फिर उसका सुधार का प्रक्रिया जो है कर सकते हैं। अगला सवाल देखते हैं, पूछ रहे हैं कि सर हम लोग जो है दो भाई हैं और तीन बहन हैं, ज़मीन माँ के नाम है और माँ मर गए उन्नीस सौ उन्नीस में, दो हज़ार उन्नीस में, ठीक है। और ये पूछ रहे हैं कि बड़े भाई ने 2010 से ज़मीन सेल कर रहा था, है ना, 10 से ज़मीन जो है सेल कर रहा था, किसी को पता नहीं था। बाद में बीच में छोटे भाई है ना कर रहा है ना, साइड से एक दो बीघा है ना जमीन सेल कर दिया, हमको हिस्सा नहीं मिल रहा है, ठीक है, ये पूछ रहे हैं। फिर हमें जो है यहाँ पार्टीशन सूट फाइल किया और साथ में कैंसिलेशन ऑफ डीड का मुकदमा भी किया है। जो छोटे भाई आ, भाई ने जमीन सेल किया वो मुझे चाहिए, पर अब जिनसे जमीन परचेज किए उनसे भी आगे जमीन जो है सेल कर दिया और जो है है ना फिर आगे वाला जो है यहाँ पे सेल कर दिया, तो क्या होगा? मैंने बिल्कुल कुछ नहीं होगा, सारा डीड कैंसिल हो जाएगा, है ना। तो ये चीज़ हो गया। बिना एक तरह से बिना बंटवारा का कोई ज़मीन अगर सेल कर देता है और कोई खरीद भी लेता है ना, सब कुछ एक तरह से, तो सबसे पहले तो बिना वो चीज़ का दाखिल खारिज जो है वो एक तरह से नहीं होना चाहिए। और दाखिल खारिज अगर हो जाता है तभी तो आगे उस चाहिए, और दाखिल खारिज अगर हो जाता है तभी तो आगे उस प्रोसेस से बेचता गया बेचता गया, तो ज़मीन जो है। तो इसलिए सबसे पहले देखें कि यहाँ पे दो जो भी है, दो भाई हैं और ज़मीन अगर माँ के नाम है और माँ ठीक है मर गई है तो किसी का, तो अगर जो भी ज़मीन बेचा है तो मतलब पूरा अगर आप एक प्लॉट बेच देते हैं ना तो उसमें एक भाई का और भी हिस्सा है, तो आप उसको नहीं बेच सकते हैं। अगर वैसा कोई करता है तो वो ज़मीन जो है, और अगर पार्टीशन सूट है और उसके बाद ज़मीन का रजिस्ट्री किया गया है तो वो सारा उसके बाद जो है कैंसिल हो जाएगा। तो इसलिए कैंसिलेशन ऑफ डीड का भी यहाँ पे है, तो वेरीफाई होगा, थोड़ा प्रक्रिया लगेगा, थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन आपको वापस मिलेगा, आप इसके लिए निश्चिंत रहें। ये पूछने कि सर मेरा एक जो है वो है ना, एक आठ कट्ठा का प्लॉट है और उस और उसका जो है ओरिजिनल खतियान मेरे पास है, ऑनलाइन ऑफलाइन लगान रसीद मेरे पास है करंट 2020-21 का, लेकिन मेरा कब्जा में नहीं है। मेरा अभी भी उसका लगान और रजिस्टर टू में मेरा है नाम दिखा रहा है है ना, और उसका कोई रिकॉर्ड नहीं दिखा रहा है, ठीक है, किसी और के कब्जे में है। मैं उस पर जो है यहाँ पे मांगता हूँ तो बोल रहा है कि मेरे पास कोई पेपर नहीं है तो मैं क्या करूँ, लेकिन कब्जा उसका 40 साल से है, तो आप बताइए कि मैं क्या करूँ। देखिए, सबसे पहले एक तो जो आपका यहाँ पे ऑनलाइन ऑफलाइन लगान रसीद जो आपका भी है और खतियान जो है, अगर ओरिजिनल खतियान अगर आपके पास है, ठीक है, और उसमें आप ही का नाम है, तो आप एक बार उसका पुराना रिकॉर्ड भी देख लीजिए कि पुराना खतियान क्या आप ही के नाम से था, ये भी आपको देखना चाहिए, ठीक है। तो हो सकता है कि पुराना उसी का होगा, नया आपके नाम से सर्वे हो गया होगा, ऐसा कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन आप देख लीजिए कि पुराना अगर आप ही के नाम से है और तब वो ज़मीन अगर कब्जा किए हुए है तो डायरेक्ट कुछ नहीं, टीएस फाइल कर देना है सिविल कोर्ट से जाके, और कुछ नहीं है आप करना। प्रक्रिया होगा, है ना, पर नोटिस जाएगा, जवाब देना पड़ेगा क्यों कब्जा किए हुए हैं, क्यों रखे हुए हैं, क्या कारण है, जो भी बात है, है ना, जबरन कब्जा करके रखे हुए हैं जबकि लगान वगैरह ये आप अच्छे समय से जमा कर रहे हैं, तो ये चीज़ जो है आपका वापस आने का चांस फिर बनता है। लेकिन सबसे पहले आप पुराना रिकॉर्ड देख लें, हो सकता है कि पुराना उन्हीं का नाम हो, तो फिर आपका जो है यहाँ पे ये जो है एक तरह से आप समझ सकते हैं कि कोई फ़ायदा नहीं होगा यहाँ पे, ठीक है, ये व्यर्थ चला जाएगा प्रयास। अगर आप लोगों का भी ऐसा कुछ सवाल है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम कोशिश करेंगे वीडियो के माध्यम से जवाब देने का। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए।